दोस्तों जैसे कि मैं हमेशा अपनी वीडियो के माध्यम से आपको सभी को बताता हूँ हमेशा से कि अच्छी शिक्षा लेना आपका अधिकार है अधिकार मिलता है आपको क्या आपको अच्छी शिक्षा दी जाए सिर्फ शिक्षा मिलना ही नहीं अच्छी शिक्षा मिलना ज U.P. में, क्योंकि U.P. की बहुत सारी universities पर हमने अला की videos बनाई हैं और बहुत सारी videos बनाकर आपको बताया है universities के बारे में, total Q 32 private universities चलतीündों दूस्तों, UH! इन 32 में से, हाला की कई सारे अच्चे अच्छे नाम हैं, जो सामने आये हमने वीडियो बनाई लगबग सभी पर हम वीडियो अब तक बना चुके हैं GLA University मतुरा में हला कि युनिवस्टी है ये GLA University की बहुत बार आपने हमसे inquiry की कि हम इस पर एक वीडियो बनाए बहुत लोगों का suggestion था कि युनिवस्टी कुछ online courses चलवाती है तो online courses युनिवस्टी कैसे चला सकती है क्योंकि NIRF की ranking आप देखते हो तो below 100 में तो इसका नाम ही नहीं आता तो ये युनिवस्टी online courses कैसे चला रही है और भी कई सारे ऐसे आपके सवाल जो आपने हमसे पूछे है युनिवस्टी का approval क्या है मतलब कि युनिवस्टी के पास approvals कौन-कौन से है UGC पर आप इस युनिवस्टी को कैसे चेक करेंगे साथ में NEC accredition क्या बोलता है courses युनिवस्टी कौन-कौन से करवाती है युनिवस्टी में admission ले या नहीं ऐसे बहुत सारे सवाल जो आपने पूछे हैं आज अपनी वीडियो के माध्यम से कोशिश करेंगे आपके सभी तरह के सवालों के जवाब देने की पर डिस्टेंस पर मतलब कि युनिवस्टी जो ऑनलाइन course चलाती है उस पर भी हम अलग से वीडियो लेकर आएंगे बहुत जल्दी बट फिलाल भी आपको ये बता देंगे कि युनिवस्टी ऑनलाइन course चलाती है या नहीं जी एले युनिवस्टी के बारे में ज़्यादा कुछ जानने के लिए दोस्तों बने रही है हमारे इस वीडियो के साथ दोस्तो जी एले युनिवस्टी एक प्राइवेट युनिवस्टी है जो कि मतुरा उत्तर प्रदेश में युनिवस्टी चलती है और युनिवस्टी के पास NAC A plus का accreditation है मतलब युनिवस्टी को NAC A plus मिला हुआ है NAC क्या है तो दोस्तो पहले आपको ये पता होना चाहिए NAC है क्या चीज National Assessment and Accreditation Council है जो कि अपने देश में युनिवस्टी को accreditate करती है कि कौन सी युनिवस्टी को कौन सी grade मिलनी चाहिए युनिवस्टी के reputation क्या है उसी reputation के अनुसार जो NAC ने इसको ranking दी वो दिया A+, और जितने भी universities को A+, मिला हुआ है वो सभी universities online courses चला सकती है जरूरी नहीं कि वो NIRF की ranking में भी हो NIRF क्या है क्योंकि NIRF में ने पहले video बनाई थी बताया था आपको कि NIRF कब बना और किस तरह से काम करता है National Institutional Ranking Framework Ministry of Education Government of India कि ये बुरी body है जो universities को NIRF की 100 की below में जो ranking आती है उसमें डालती है और बताया गया है कौन-कौन सी best universities है तो 100 की हाँ पर list भी डली हुई है nirfinndia.org पर आप देखेंगे डिटेल आपको मिल जाएगे दोस्तों GLA University 2010 में युनिवस्टी बनी थी अभी 2023 में ये वीडियो शूट हो रहा है तो मतलब लगबग युनिवस्टी को 13-14 साल लगबग युनिवस्टी को हो चुके है UGC Act University Grants Commission जो Act है हमारे पास 1956 का उसके section 12b के तहत ये युनिवस्टी बनाई गई और युनिवस्टी के पास नरायन दास अगरवाल University के chancellor है मतुरा में युनिवस्टी है और रूरल में युनिवस्टी ये बनी होई है युनिवस्टी के official जो website है gla.ac.in तो सबसे पहली बात क्योंकि युनिवस्टी को NEC A Plus मिला है तो accredited है युनिवस्टी युनिवस्टी online courses चला सकती है युनिवस्टी के website पर भी आप देखेंगे तो status of 12B by UGC लिखा हुआ है और NEC A accreditation युनिवस्टी को मिला है तो युनिवस्टी online courses अपने चला सकती है कौन-कौन से online courses है उस पर हम अलग से वीडियो बात करेंगे पहले हम बात करते हैं इस उनिवस्टी को आप UGC पर check कैसे करेंगे क्योंकि जितनी भी private उनिवस्टी चलती है अपने देश में UGC पर अगर वो लिस्टिट नहीं है तो युनिवस्टी आमानने है युनिवस्टी फेक है वो डिटेल सब ये डालेंगे तो यहाँ पर UGC का इंटरफेस खुल जाएगा मतलब युनिवस्टी की वेबसाइट खुल जाएगी UGC की है UGC की वेबसाइट जैसे ही खुलती है तो वेबसाइट पर आप देखेंगे तो यह टैब है जहाँ पर Universities लिखा है Universities पर जाएगे तो State Private Universities नीचे लिखा हुआ आएगा आप State Private Universities पर क्लिक करेंगे तो वहाँ सबी States के नाम लिखे वे दोस्तों आ जाएगे जितने भी नाम लिखे हैं वहाँ पर States के State-Y University आपको वहाँ पर मिल जाएगी आप उत्तर प्रदेश पर आप क्लिक कीजिए जैसे ही आप उत्तर प्रदेश पर क्लिक करते हैं तो उत्तर प्रदेश पर क्लिक करते ही टोटल जो 32 प्राइबिट युनिवस्टी चलती हैं अभी UP में उन सभी उनिवस्टी की पूरी एक लिस्ट खुल जाएगी कितनी उनिवस्टी हैं और कहां कहां चलती हैं तो उनी में से साथवे नंबर पर आप जैसे ही देखेंगे तो यहाँ पर लिखा है GLA University GLA University उसकी official website है www.gla.ac.in उनिवस्टी बनी है 2010 में मतलब की 1 सितंबर 2010 में युनिवस्टी ये बन कर आई है युनिवस्टी को और भेतर तरीके से जानने के लिए आप इसको more detail पर आप क्लिक कर दें जैसे ही more detail पर आप क्लिक करेंगे युनिवस्टी के contact information में कुछ detail डली है यहाँ पर युनिवस्टी के official website डली है कुछ mail ID है कुछ phone number से आप युनिवस्टी से सीधा contact कर सकते है साथ में VC साहब युनिवस्टी के कौन है प्रोफेसर फालगुनी गुपता युनिवस्टी के ये VC साहब है और साथ ही इनके यहाँ mail ID डली है और phone number भी mention है रेजिस्टार information में आप देखेंगे शरी अशोक कुमार सिंग यहाँ पर उनका phone number और mail ID mention है तो ये था युनिवस्टी का UGC पर update जो आप UGC की website पर जाकर चेक कर पाएंगे दोस्तों हम कभी नहीं बोलते कौन सी युनिवस्टी अच्छी है ये खराब है किसमें आप admission ले किसमें आप admission ना ले पर मैं आपको एक बाद जरूर बता दू कि आप admission लेते हैं किसी भी युनिवस्टी में जा रहे हैं उसके लिए फैकल्टी मेंबर्स युनिवस्टी के पास कैसे हैं होस्तल है कि नहीं ऐसी बहुत सारे चीजों के बारे में आपको पता होना चाहिए अपने विवेक से काम ले ऐसे ही जाकर सीधा admission किसी भी युनिवस्टी में आप बिल्कुल ना ले क्योंकि ऐसे admission लेने के बाद हो सकता है कि बाद में आपके साथ कुछ problem हो जाए हालकि युनिवस्टी बोलती है कि युनिवस्टी ओवरॉल लगबग 5 साल से placement दे रही है और यहाँ पे 86% तक placement दिया है साथ में ही जो हम बात करें अलग फैकल्टी मेंबर्स की फैकल्टी मेंबर ग्लोबल इंस्ट्यूशन में लगबग 6500 प्लस की बात कर रहे हैं 15,000 से जादा स्टूरेंट्स अब तक एंडॉल हुए हैं ऐसी बात युनिवस्टी करती है बड़े युनिवस्टी का विजट करें जाकर देखें तभी आपको युनिवस्टी के बारे में और बहतर में पता चलेगा अब दोस्तों बात कर लेते हैं यहाँ पर की युनिवस्टी कोर्सिस कौन-कौन से करवाती है हमने जैसे आपको बताया कि online courses पर हम एक और वीडियो लेकर आएंगे उसमें बताएंगे पर अभी university किन-किन courses में admission ले रही है आप उसके बारे में जान लीजिए university बोलती है कि हम b.tech करवाते हैं b.tech courses में admission लेते हैं b.tech की बहुत सारी जो streams हैं यहाँ पर mention है किस-किस में admission लेते हैं बहुत सारी unique streams भी हालकि यहाँ पर mention है आप जाके university की website पर देखेंगे जो है www.gla.ac.in आपको details यहाँ पर आकर मिल जाएगी b.tech करवाती है university उसके अलावा जो और courses ले हैं अब उसके बारे में आप थोड़ा समझे यह university जो other courses करवाती है उन course के बारे में आप जाने जैसे कि b.tech honors में chemistry करवाती है biotechnology करवाती है physics करवाती है यह अगरिकल्चर करवाती है बी pharmacy जैसे courses में admission लेती है मैं आपको बता हूँ दोस्तो बी pharmacy कराने के लिए university के पास PCI pharmacy council of India का approval होना चाहिए तब ही university करवा सकती है ऐसे course ने गरा सकती BCA करवाती है university BA honors मतला economics करवाती है साथ में university BA LLB honors करवाती है अगर university कोई भी LLB करवाती है तो वहाँ पर BCI बनलब बार council of India का approval का होना ज़रूरी है हला कि approvals पर भी अभी हम बात करेंगे आगे-आगे अपनी इस वीडियो में university BICOM जैसे courses करवाती है BBA professional course करवाती है BICOM LLB honors करवाती है university BBA करवाती है बहुत छोटे-छोटे courses जो है सारे जो BCA है BBA है BCA space lessons है यह सब courses के बारे में university ने हला किया mention किया हुआ है post graduate courses की अगर हम बात कर लें हाँ पर तो post graduate में university mtech में admission लेती है M.Tech करवाती है M.C.A. करवाती है M.Pharmacy कर सकते हो Pharmacology में कर सकते हो M.Sc.A. कर सकते हो MBA कर सकते हो university से आप M.Sc.A. कर सकते हो LLM कर सकते हो MBA कर सकते हो ऐसे कुछ courses university करवाती है डॉक्टरल के अगर हम बात करें मतलब मैं आपको दोस्तों एक बार पताना चाहूँगा जितनी भी universities बनती है और जब university को U.G.C. का approval मिलता है तो वो सभी university सभी तरह के courses में admission ले सकते हैं जैसे की सभी तरह के certificate, diploma, U.G.P.G. मतलब बंदे graduate programs या post graduate programs या फिर university research work मतलब PhD में भी admission ले सकती है बिना किसी दूसरे approvals के बट जो भी कोई दूसरे courses के लिए council बनी है अपने देश में उन courses को चलाने के लिए university को उस council का approval लेना पड़ता है वरना university उन courses को नहीं चला सकती जैसे मैंने भी आपको बताया था कि अगर LLB करवाना है किसी university को तो Bar Council of India का approval चाहिए अगर कराना है फार्मेसी करवाना है तो PCI Pharmacy Council of India चाहिए अगर कोई भी university बीड करवाती है तो NCT का approval चाहिए अगर कोई उनिवस्टी BSC nursing करवाती है तो India Nursing Council का approval चाहिए इसी तरह से चो यह council courses है उनके लिए council का approval होना बहुत ज़रूरी है वरना यूनिवस्टी उन courses को नहीं करा सकती कुछ courses के list यूनिवस्टी ने अपनी website में mention की है आप उस list से भी काफी कुछ हाला कि समझ पाएंगे बर मैंने जैसे आपको बताया कि यूनिवस्टी को जब तक आप विजिट ना करें तब तक यूनिवस्टी में admission ना लें आपके साथ problem हो सकती है आप किसी भी तरह से problem में फस सकते हैं अलगे दोस्तों यूनिवस्टी ने अपनी website पर अपने approvals को लेकर मतलब की कौन-कौन से approvals हैं यूनिवस्टी के पास उसके बारे में खुल कर बात नहीं की है पर मैं आपको बता दूँ कि यूनिवस्टी के पास जो approvals है जैसे सबसे पहले UGC मतलब यूनिवस्टी बनती है 2010 में पहला approval तो यह किसी भी यूनिवस्टी को बनने के लिए किसी भी यूनिवस्टी को चलने के लिए पहले UGC पर होना होता है UGC पर लिस्ट यूनिवस्टी का होना जरूरी है उसके बाद हम लोग अगर उनिवस्टी की बात करें और approval की तो यूनिवस्टी को मिला है NEC A plus accreditation यूनिवस्टी का NEC का मिला हुआ है तो यूनिवस्टी online courses करा सकती है मैं आपको बता दो पर कौन-बौन से कौन सी करा सकती है क्या fees है उसके बारे मैं अलग से वीडियो लेकर आएंगे पर आपको एक बात का दोस्तों विशेश रूप से ध्यान डखना है बाकी approvals के बारे में बताने से पहले किसी भी consultant के द्वारा आप admission लेते हैं consultant को सिर्फ उसकी consultancy दे कभी भी पूरी fees ना दे fees हमेशा university को ही पे करें पूरी जो fee आपकी बनती है यह हमेशा से ही हमेशा आपको follow करना है वरना आपके साथ परिशानी होगी आपके साथ problem होगी हम नहीं कहते हैं इस university में अटमिशल ले अपने विविक से काम ले और हम जो वीडियो बना रहे हैं हम वो बता रहे हैं कि जो अपडेट है चीजों का जो status research का हमारा बोलता है उसके बारे हम आप से आज बात कर रहे हैं university के पास UGC है, NEC accreditation है, university के पास NEC approval मिला हुआ है इसलिए university online courses चला पाती है NIRF की 100 जो ranking है उसमें तो यहाँ पर university का नाम फाभी फिलाल के लिए नहीं है बट online course university करा सकती है साथ में university के पास NCT approval university बोलती है वालना B.A.D. करा सकती है Pharma Council of India का approval university बोलती है साथ में university के पास अगर अगर अजूसर अप्रूवल देखें, अलेल भी करवाती है तो BCI का Bar Council of India का युनिवस्टी के पास approval होना चाहिए और दोस्तों बात आती है AICT की दोस्तों AICT के approval के जरूवल के जरूवत नहीं होती है NIRF में भी इसको हम compare करेंगे, साथ में आपको बताएंगे युनिवस्टी के पास NAC accreditation का वाया, यह सब भी हम धिकर करेंगे युनिवस्टी के किस approval के बारे में जानना चाहते हो, किस course के बारे में जानना चाहते हो कमेंट बाक्स में जरूर बताना, हम नेक्स वीडियो लेकर आएंगे, आपके डाउट्स को पूरी तरह से क्लिए करने कोशिश हम जरूर करेंगे और साथ ही दोस्तों अच्छा लगाओ, आज का हमारा वीडियो, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना बिलकुल न भूले, साथ में लगाब लेकर जरूर दबा दें, ताकि इसी तरह की एद्यूकेशनल वीडियो आप तक पहुंच सके सबसे पहले, बहुत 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 झाल